नमस्कार दोस्तों, मैं हेतल चुडासमा Ajayastromoneyguru में आपसे मुखातिब हुई हूँ। आज दिनांक 24 मई 2023 दिन बुधवार है। आज मैं आपके सामने देश और दुनिया की कृषि विषयक खबरों में गेहूं की सरकारी खरीद पिछड़ रही है और मंडियों में गेहूं के भाव लगातार क्यों बढ़ रहे हैं उसकी विस्तार से जानकारी लेते हैं। तो सबसे पहले देखें तो गेहूं की सरकारी खरीद 261 लाख टन पर पहुंची है। आगे का परिदृश्य धुंधला दिख रहा है, जिसमें केंद्रीय पूल के लिए 341.50 लाख टन के निर्धारित लक्ष्य के सापेक्ष गेहूं की कुल सरकारी खरीद 261 लाख टन पर ही पहुंची है, जबकि आगे का परिदृश्य भी धुंधला दिख रहा है। समझा जाता है कि चालू रबी मार्केटिंग सीजन के अंत तक खरीद में 8-9 लाख टन तक की और बढ़ोतरी हो सकती है, जिससे कुल मात्रा 270 लाख टन के आसपास पहुंचने की उम्मीद जताई जा रही है। पिछले मार्केटिंग सीजन में करीब 188 लाख टन गेहूं खरीदा गया था, जबकि 2021 में इसकी मात्रा बढ़कर 433.42 लाख टन के सर्वकालीन सर्वोच्च स्तर पर पहुंच गई थी। चालू मार्केटिंग सीजन के आरंभ में केंद्रीय पूल में तिरासी पॉइंट पैंतालीस लाख टन गेहूं का बकाया अधिशेष स्टॉक मौजूद था। यदि 270 लाख टन की खरीद होती है तो कुल स्टॉक 350 लाख टन से ऊपर पहुंच जाएगा। इससे स्टॉक पोजीशन में कुछ मजबूती आएगी और सरकारी योजनाओं को बेहतर ढंग से संचालित करने में सहायता मिलेगी। इतना तो लगभग निश्चित है कि गेहूं की सरकारी खरीद नियत लक्ष्य तक नहीं पहुंच पाएगी, क्योंकि पिछले साल की भांति इस बार भी उत्तर प्रदेश, राजस्थान एवं बिहार जैसे राज्यों का केंद्रीय पूल में योगदान निराशाजनक बना हुआ है। पंजाब, हरियाणा एवं मध्य प्रदेश में गत वर्ष से अधिक गेहूं खरीदने में सफलता मिली है, मगर वहां भी खरीद की मात्रा निर्धारित लक्ष्य से काफ़ी पीछे रह जाने की संभावना दिखाई दे रही है। तो दोस्तों, यह Ajayastromoneyguru चैनल आपको देश और दुनिया की पल पल की कृषि विषयक जानकारी देता रहता है, तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब आगे गेहूँ खरीद के आंकड़े जाने तो इस बार पंजाब में 132 लाख टन, मध्य प्रदेश में 80 लाख टन तथा हरियाणा में 75 लाख टन गेहूं की खरीद का लक्ष्य रखा गया है। पंजाब, हरियाणा में खरीद की प्रक्रिया लगभग समाप्त हो चुकी है। हालांकि मंडियों में आवक एवं खरीद की गति काफ़ी धीमी पड़ गई है, लेकिन सरकारी एजेंसियां 30 जून तक क्रय केंद्रों को खुला रखकर किसानों द्वारा गेहूं लाए जाने का इंतजार कर सकती है। चालू माह के दौरान मध्यवर्ती भारत की मंडियों में गेहूं का भाव 5% बढ़कर दो हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल पर पहुंच गया, जो सरकारी समर्थन मूल्य दो हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल से दो सौ रुपये ज़्यादा है। ऐसी हालत में वहां एजेंसियों को किसानों से गेहूं खरीदना कठिन हो सकता है। पिछले साल की दूसरी छमाही के दौरान गेहूं की कीमतों में ज़बरदस्त इजाफी हुआ था, जो चालू वर्ष के आरंभ तक बरकरार रहा है।
दोस्तों, आशा करती हूँ कि गेहूं की सरकारी खरीद पिछड़ रही है और मंडियों में गेहूं के भाव लगातार क्यों बढ़ रहे हैं उसके विस्तार से जानकारी आपको मिली होगी। तो यह Ajayastromoneyguru चैनल आपको देश और दुनिया की पल पल की कृषि विषयक जानकारी देता रहता है। इसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप हमारे चैनल पर बने रहिए। अब आपकी दोस्त हेतल विदा लेती है। धन्यवाद।